नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों BA 1st year के लिए पॉलिटिकल साइंस में राजनीतिक सिद्धांत का परिचय अर्थात Political Theory वाले सब्जेक्ट की क्लासेस काफ़ी समय पहले हमने होल्ड कर दी थी। तीन सेशन इससे पहले हुए थे हमारे। लेक्चर नंबर चार पर डिस्कशन आज से फिर से हम स्टार्ट कर रहे हैं और चूंकि मैं नौ बजे आपके सामने आ रहा हूँ, इससे पहले आइडिया ऑफ भारत का सेशन चल रहा था मॉर्निंग में नौ बजे, जो कि कंप्लीट हो चुका है, है ना। अगर नहीं देखा आप लोगों ने और आपका सब्जेक्ट है आइडिया ऑफ भारत, तो आप इजीली प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। मैं यहाँ पर आई बटन में भी उसको डाल दूंगा, तो यहाँ से भी आपको आसानी से मिल जाएगा। इस सब के अलावा Political Theory को अब दोस्तों हम इसमें मॉर्निंग में नौ बजे कंप्लीट जो है कंटिन्यू कर रहे हैं। और अगर आप लोगों को लगता है कि Political Theory के स्थान पर जो है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को चालू करना चाहिए दोस्तों, तो बिल्कुल आप कमेंट करके और इसके इस, इस सब्जेक्ट की जगह आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अर्थात कि लोक प्रशासन वाला सब्जेक्ट भी पढ़ सकते हैं इसी स्थान पर, या फिर चाहे तो अल्टरनेटिव तरीके से दोनों को वन बाय वन करके, जैसे एक दिन या दो दिन Political Theory को ले लिया, दो दिन जो है हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को ले लें, इस तरह भी हम दोनों सब्जेक्ट को कवर कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन और कंटिन्यू करेंगे पहले की तरह। और आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा राजनीतिक सिद्धांत और दर्शन, है ना, राजनीतिक सिद्धांत और दर्शन। तो आज के इस टॉपिक में कुल मिलाकर के हमको देखना ये है कि जो दर्शन है अर्थात कि जो दर्शन शास्त्र है वो राजनीतिक सिद्धांत को किस तरह से सपोर्ट करता है, कैसे हेल्प करता है, है ना। क्योंकि पूरा सब्जेक्ट हमारा क्या है, राजनीतिक सिद्धांत का परिचय है, जैसा सब्जेक्ट का नाम ही है, है ना। तो राजनीतिक सिद्धांत का परिचय, है ना, Introduction to Political Theory. और इससे आगे वाला जो पार्ट है ना, रियल जो Political Theory वाला पार्ट है, उसे हम पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं। ये एक परिचय है Political Theory का, राजनीतिक सिद्धांत का, जिसे अब हम पढ़ रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग। लेकिन इससे जो आगे वाला जो एडवांस में Political Theory है उसको हम पहले कंप्लीट कर चुके हैं। प्लेलिस्ट में आपको वो भी मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा, ठीक है ना। आइए तो शुरू करते हैं कि दर्शन शास्त्र किस तरह से राजनीतिक सिद्धांत को सपोर्ट करती है। बिल्कुल सुनते चलिएगा ध्यान से, एक एक बात समझ में आएगी। और मैं बेहतर तरीके से जानता हूं इस बात को क्योंकि मैंने एनालाइज किया है। दिल्ली यूनिवर्सिटी का कोई सा भी सब्जेक्ट, सब्जेक्ट तो सब इजी होते हैं, लेकिन उसकी जो शब्दावलियां है ना, शब्दावलियां इतनी डिफिकल्ट बना करके आपको प्रेजेंट की गई है कि उनको एक बार में पढ़ के समझना बहुत ज्यादा आसान नहीं है, बहुत समस्याएं आती है। तो खाली ध्यान से सुन लीजिएगा, नोट्स में आपको प्रोवाइड करूंगा जिसके आधार पर आप रिवीजन लगा करके और बेहतर नंबर एग्जाम में प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि पॉलिटिकल, पॉलिटिकल साइंस जो है ना, मेरा मेन सब्जेक्ट है। पॉलिटिकल साइंस, साइंस और इकोनॉमी ये मेरे मेन सब्जेक्ट है, इसलिए पूरे कॉन्फिडेंस से बोलता हूं कि बिल्कुल आप जो है सब सुनिए, ध्यान से सुनते चलिएगा, एक एक बिंदु आपको समझ आएंगे, रटने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी।
चलिए तो देख लेते हैं जरा कि इस फर्स्ट यूनिट को जो हमने स्टार्ट किया तो इससे पहले कौन-कौन से टॉपिकों को हम कवर कर चुके हैं दोस्तों। तो इसके अंतर्गत जो है Political Theory, मतलब कि फर्स्ट यूनिट में हम अभी तक अभी तक के इस सफर में उद्देश्य, Political Theory का उद्देश्य, Political Theory का या कहें कि सिद्धांत का अर्थ क्या होता है और उसके बाद राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ क्या है, इन सब पर चर्चा हम बेसिकली कर चुके हैं। उसके बाद सेकंड लेक्चर हुआ था हमारा जिसमें हमने बात की थी राजनीतिक सिद्धांत की विषय वस्तु और कार्य क्षेत्र को लेकर के, है ना। और उसी के साथ में हमने इसकी प्रकृति और महत्व को भी इसी सेशन में देखने का प्रयास किया था, जिसमें इन तीनों बिंदुओं को हमने इंक्लूड किया था, इन तीनों को इंक्लूड किया था। क्लियर है? तो यहां तक का डिस्कशन हमारा अभी तक हो चुका था तीन लेक्चरों के माध्यम से। आज लेक्चर नंबर चार है, तो चार लेक्चर नंबर में क्या हम डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे राजनीतिक सिद्धांत और दर्शन पर, ठीक है ना, राजनीतिक सिद्धांत और दर्शन पर, ठीक है ना। और आगे जो नेक्स्ट टॉपिक होगा आपका, उसमें हम डायरेक्टली बात करेंगे राजनीतिक सिद्धांत के विभिन्न दृष्टिकोण और उसके अंतर्गत इन चार दृष्टिकोणों को डिस्कस करेंगे। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा, सर ये महत्व क्यों छोड़ दिया? तो महत्व चूंकि हमने छोड़ा नहीं है, बल्कि इससे पहले ही महत्व को हम डिस्कस कर चुके हैं, है ना। लेक्चर नंबर तीन में राजनीतिक सिद्धांत, प्रकृति और महत्व के अंतर्गत हम इसको डिस्कस कर चुके थे, इसके महत्व को। यहां तक क्लियर है ना? देखिए यार, इसमें समय क्यों देता हूं मैं आप लोगों को, ताकि आपको एक एक बिंदु समझ आना चाहिए, है ना। यहां पर मैं सभी को चैप्टर वाइज चैप्टर पढ़ाता हूं, ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आ गया और आपको पढ़ा करके निकल लिया। व्यूज के लिए नहीं पढ़ाता हूं दोस्तों, मैं व्यूज के लिए नहीं पढ़ाता, मैं रियल आपको, आपके रियल सपोर्ट करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि आप topic wise topic, chapter wise chapter पढ़े, उसको समझें। क्यों? क्योंकि आपके साथ में बीए वाले स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो आगे चल के यूपीएससी करने वाले या स्टेट पीएससी की एग्जाम देने वाले हैं, तो उनके लिए जरूरी है कि एक एक टॉपिक उनका पूरी तरह से बारीकी के साथ क्लियर होना चाहिए। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। और जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों, पूरे एकदम एकाग्र होकर के, फोकस्ड होकर बैठ जाइएगा, पूरा टॉपिक आपको बहुत बारीकी से समझ आने वाला है। करें स्टार्ट, ठीक है ना। चलिए, हाँ, कोई समस्या हो ना, देखिए यार, जो सब्जेक्ट अभी चल रहे हैं ना उनको पढ़ लीजिए, सब कवर करेंगे, सब कवर करेंगे, छूटेगा कुछ भी नहीं आप लोगों का, सब कवर करेंगे, है ना। बस टॉपिक वाइज टॉपिक बढ़ते चलिएगा और जो सब्जेक्ट अभी चल रहा है उसको ईमानदारी से कंप्लीट कीजिए, बाकी सब कुछ करेंगे, डोंट वरी। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। हमारा मेन टॉपिक है राजनीतिक सिद्धांत एवं दर्शन। तो पहले आप टॉपिक को समझिए, जरूरी है टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग होना कि हम पढ़ने वाले क्या हैं। दोस्तों टॉपिक का है हमारा राजनीतिक सिद्धांत एवं दर्शन। इसका मतलब ये है कि राजनीतिक सिद्धांत और दर्शन शास्त्र, इन दोनों के बीच में आपस में आपसी कैसा परस्पर कैसा संबंध है।
क्या राजनीतिक सिद्धांत दर्शन शास्त्र पर आधारित है या दर्शन शास्त्र राजनीतिक सिद्धांत पर आधारित है? क्या राजनीतिक सिद्धांत का आधार है दर्शन शास्त्र? क्या दर्शन शास्त्र के बिना राजनीतिक सिद्धांत की कल्पना भी नहीं की जा सकती, या फिर संभव है? तो आखिर राजनीतिक सिद्धांत में दर्शन का क्या महत्व है, इस बात पर हमें विशेष चर्चा करनी है आज के इस टॉपिक में। कोई पॉइंट नहीं होंगे न, कोई पॉइंट नहीं होगा दोस्तों, एक एज ए स्टोरी होगा, स्टोरी के रूप में आपको इसको समझना है। छोटा सा कंसेप्ट है बिल्कुल। सेशन भले ही मैं अलग से लेकर के आया हूं, लेकिन ये दोस्तों एक समग्र एक क्वेश्चन है, अपने आप में एक प्रश्न है जिसे एग्जाम में इसी प्रकार से पूछा जा सकता है, है ना। अब एग्जाम में पूछे जाने का एक अलग होगा, राजनीतिक सिद्धांत एवं दर्शन पर चर्चा कीजिए, राजनीतिक या फिर राजनीतिक सिद्धांत एवं दर्शन शास्त्र के बीच में परस्पर किस प्रकार का संबंध है दर्शाइए। किसी प्रकार से इस प्रकार से राजनीतिक सिद्धांत और दर्शन दोनों के बीच में जो भी संबंध है या दोनों को लेकर के किसी भी प्रकार से प्रश्न आपको घुमा करके एग्जाम में दिया जा सकता है, जिसका आंसर, जिसका उत्तर आप इस टॉपिक के माध्यम से कवर कर पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, बस एक एक शब्द को देखिए, पढ़ता भी जाऊंगा, समझाते हुए जाऊंगा, है ना। डेटा को पढ़ूंगा, आपको एक्सप्लेन भी करूंगा, जहां पर डिफिकल्टीज आएगी वहां पर मैं आपको इसको पूरे व्यवहारिक रूप से समझाने का प्रयास करूंगा, ताकि आप रिवीजन करें तो यहाँ शब्दों में भी ना अटके, है ना। तो थ्योरेटिकल पार्ट को भी कवर करेंगे और व्यवहारिक पार्ट को भी कवर करेंगे। थ्योरेटिकल पार्ट आपके एग्जाम के लिए होगा और व्यवहारिक आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए होगा, जो आपकी समझ को जो है मजबूत बनाएगा, टॉपिक पर पकड़ मजबूत कर देगा ये। चलिए, जहां इतिहास, ध्यान दीजिएगा, जहां इतिहास राजनीतिक सिद्धांत को क्या देते हैं दोस्तों, आधार प्रदान करते हैं। क्या कहा जा रहा है कि जहां इतिहास राजनीतिक सिद्धांत को आधार देता है, जिस पर बेस्ड होकर, या कहें कि एक आधार, राजनीतिक सिद्धांत जो है ना, सिद्धांत को आधार कहां से मिलता है, जिस पर यह अपनी बिल्डिंग खड़ी करता है। सिद्धांत, सिद्धांत को आधार मिलता है इसको इतिहास से। उसी तरह से कैसे काम करना चाहिए, क्या प्रॉपर विधि होगी, प्रक्रिया होगी। तो ये जो प्रॉपर विधि होती है ना, एक प्रक्रिया प्रोसेस होती है, एक प्रॉपर प्रोसेस, क्रम अनुसार है ना, एक व्यवस्थित फॉर्मेट में जो प्रक्रिया होती है काम करने की, वो इसको विज्ञान प्रदान करता है। ध्यान से सुनना, बिल्कुल भी देखिए, ध्यान से सुनना, टॉपिक पूरा यहीं कंप्लीट हो जाएगा आप लोगों का। राजनीतिक सिद्धांत को इतिहास क्या देता है, आधार प्रदान करता है, आधार देता है। उसी तरह से विज्ञान राजनीतिक सिद्धांत को एक विधि प्रदान करता है कि आपको ऐसे काम करना चाहिए, समझ पा रहे? तो वहीं दर्शन शास्त्र जो है राजनीतिक सिद्धांत को लक्ष्य देता है, उद्देश्य देता है, उसे अपनी मंजिल पर पहुंचने की, पहुंचने के लिए प्रेरणा प्रदान करता है।
समझिएगा मैंने क्या कहा, यहां पर तीन बातों को हमने विशेष जो है कंपेयर किया है राजनीतिक सिद्धांत के साथ में, कि एक तो इतिहास, विज्ञान और दर्शन शास्त्र। जहां इतिहास राजनीतिक सिद्धांत को आधार प्रदान करता है, आधार मतलब समझते हैं ना, जिस पर वो पूरी तरह बेस्ड होता है, पूरी बेस, जैसे एक मकान, एक बिल्डिंग होती है, किस पर आधारित होती है? जमीन पर आधारित होती है। उसी तरह से राजनीतिक सिद्धांत नामक जो ये बिल्डिंग है ना पूरी, वो इतिहास पर आधारित है। ठीक है, तो इतिहास राजनीतिक सिद्धांत को आधार प्रदान करता है, वहीं विज्ञान जो है राजनीतिक सिद्धांत को काम करने की विधि प्रदान करती है। उसी प्रकार से दर्शन शास्त्र या कहें कि दर्शन जो है राजनीतिक सिद्धांत को लक्ष्य प्रदान करता है कि आपको करना क्या है। समझ पा रहे हैं करना क्या है ये दर्शन शास्त्र बताता है राजनीतिक सिद्धांत को, करना कैसे है ये विज्ञान बताता है, कहां खड़े होकर करोगे ये इतिहास देता है। मैटर क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं फिर। तो किसी भी देखे, जैसे कि किसी भी इमारत, किसी भी इमारत के ढांचे के लिए नींव आवश्यक होती है, उसे बनाने का एक विशेष तरीका आवश्यक होता है, है ना, उसकी संरचना उस भवन के प्रमुख अंग होते हैं। क्या कहा जा रहा है कि जैसे एक बिल्डिंग होती है तो बिल्डिंग के लिए नींव आवश्यक है, उसी तरह से नींव जैसे कि इतिहास जो उसको नींव प्रदान करता है राजनीतिक सिद्धांत को, है ना, और उसे बनाने का एक प्रॉपर तरीका बिल्डिंग बनाने का, तो वो जो बनाने का तरीका है वो कौन देता है? विज्ञान प्रदान करता है राजनीतिक सिद्धांत को। तो ये सब क्या है? ये इसके क्या है? अंग है। किसके? राजनीतिक सिद्धांत के या उस संरचना के, बिल्डिंग जो बनने की जो संरचना होती है ना उसके अंग होते हैं, बनाने का तरीका, नींव, ये सब उसके अंग होते हैं। अतः ये कहना उचित होगा कि दर्शन पर ही राजनीतिक सिद्धांत का ढांचा टिका हुआ है। राजनीतिक सिद्धांत का ढांचा जो है या बिल्डिंग जो है ना, राजनीतिक सिद्धांत किस पर टिकी हुई है? दर्शन पर टिकी हुई है। ध्यान दीजिएगा, दर्श, दर्शन राजनीतिक सिद्धांत को सामान्य नियम प्रदान करता है। सामान्य नियम, अब जैसा कि हमने बताया ना कि दर्शन राजनीतिक सिद्धांत को क्या उद्देश्य प्रदान करता है, लक्ष्य प्रदान करता है, है ना, मंजिल पर आगे, मंजिल की ओर आगे बढ़ने के लिए एक प्रेरणा प्रदान करता है, प्रेरणा देता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि दर्शन शास्त्र राजनीतिक सिद्धांत के मार्ग में आने वाली समस्याओं का समाधान भी बताता है। और जब तक राजनीतिक सिद्धांत को अपने मार्ग में आने वाली समस्याओं की का समाधान नहीं मिलेगा वो आगे कैसे बढ़ेगा? तो उन समस्याओं का समाधान कौन देता है? दर्शन शास्त्र देता है। इसीलिए तो कहते हैं कि दर्शन शास्त्र जो है राजनीतिक सिद्धांत को आगे बढ़ने की प्रेरणा प्रदान करता है। जहां इतिहास राजनीतिक सिद्धांत को नींव देता है, आधार देता है, विज्ञान उसको उसको काम करने की एक प्रॉपर प्रोसेस बताता है, उसी प्रकार से दर्शन शास्त्र राजनीतिक सिद्धांत को आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है, उसका साथी बनता है, साथी बनकर आगे चलता है। जो भी समस्या राजनीतिक सिद्धांत के मार्ग में आती है उन समस्याओं का समाधान दर्शन शास्त्र बताता है। क्लियर है? तो राजनीतिक सिद्धांत को, राजनीतिक सिद्धांत को दर्शन शास्त्र जो है एक सामान्य नियम देता, प्रदान करता है। दर्शन एक मार्गदर्शक होता है, मार्गदर्शक होता है, दर्शन एक मार्गदर्शक होता है। और ये वास्तविक है दोस्तों, ये वास्तविक बात है। वो जरूरी नहीं है कि आप राजनीतिक सिद्धांत के क्षेत्र में ही ले। जब राजनीतिक सिद्धांत के क्षेत्र में लेंगे तो राजनीतिक दर्शन होगा, जब समाज के क्षेत्र में लेंगे तो सामाजिक दर्शन होगा। इसी प्रकार से जिस जिस क्षेत्र में आप जाएंगे उस क्षेत्र का दर्शन उसी प्रकार की समस्याओं का समाधान बताएगा, मतलब मार्गदर्शन करेगा। तो उसी प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत जो है राजनीतिक जो दर्शन होता है वो इसको सपोर्ट करता है, वो राजनीतिक सिद्धांत का मार्ग प्रशस्त करता है या मार्गदर्शन करता है। यही कारण है कि हम दर्शन के बिना राजनीतिक सिद्धांत की कल्पना भी नहीं कर सकते। भले ही इतिहास राजनीतिक सिद्धांत को आधार बना दे, उसकी बिल्डिंग तैयार हो जाए, भले ही विज्ञान उसको अच्छा सा काम करने का प्रॉपर तरीका बता दे, लेकिन समस्याओं से निपटे बिना राजनीतिक सिद्धांत अपना काम आसानी से आगे बढ़कर नहीं कर सकता। अगर उसे सुचारू रूप से अपने कार्यों पर अड़िग होना है, अपने कार्य संपूर्ण करना है, तो उसके लिए दर्शन का, दर्शन का सपोर्ट, दर्शन की मदद लेनी ही होगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि दर्शन के बिना राजनीतिक सिद्धांत की कल्पना असंभव है। क्लियर हो पा रहा है दोस्तों? क्लियर हो रहा है ना? एकदम व्यवहारिक रूप से समझाते हुए चल रहा हूं। डेटा थोड़ा सा टिपिकल मिलेगा आपको, काफी आसान कर दिया हमने डेटा को, ऐसा नहीं है बिल्कुल किताबी लैंग्वेज नहीं है ये, बहुत आसान कर चुका हूं दोस्तों, बहुत ज्यादा आसान कर चुका हूं। पढ़ोगे ना तो एक बार में समझ आएगा। किताबी कंटेंट बहुत ज्यादा डिफिकल्ट थे। हाँ, जितनी मेरी क्षमता थी मैंने इसको आसान करने का प्रयास किया है आप लोगों के लिए। बाकी आप लोग थोड़ा सा प्रयास करें, पर समझिए व्यवहारिक रूप से। अगर आपने समझ लिया तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। वो सिर्फ ये नहीं यार कि अगर इसको व्यवहारिक रूप से समझ लोगे ना तो उसके बाद आप पुस्तक से भी पढ़ोगे ना तो भी आपको अच्छे से कंटेंट याद होगा, बिल्कुल समझ आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दर्शन अपने स्वरूप में, स्वरूप में आदर्शात्मक होने के कारण व्यवहारिक भले ही ना हो, परंतु सामाजिक जीवन आदर्शों के बिना नहीं चल सकता। ध्यान देना क्या कहने का प्रयास किया जा रहा है यहाँ पर। यहाँ ये कहा जा रहा है कि आपने देखा होगा ना, दार्शनिकों को पढ़ा होगा कभी कभी तो आपने दार्शनिकों को पढ़ा होगा, विद्वानों को पढ़ा होगा। तो जब भी आप उनके विचारों को देखते हैं, पढ़ते हैं, तो वो एकदम आसान तरीके से समझ नहीं आते। पता है क्यों समझ नहीं आते? क्योंकि उनमें ना आदर्श होते हैं, आदर्श, आदर्शता के जो पुट होते हैं ना वो उसमें समाहित होते हैं।
आदर्शात्मक उनका दर्शन होता है, मतलब उनकी जो लेख होता है, जो उनका दर्शन, दर्शन किसको बोल रहे हैं यार, कि जो दार्शनिक रहे हैं पहले के, जो विद्वान रहे हैं, वो विद्वान अपने विचार जो रख गए ना, वो विचार ही तो दर्शन कहलाते हैं, है ना। तो उन दार्शनिकों अर्थात कि विद्वानों के द्वारा प्रस्तुत किए गए विचार ही आज हमारे लिए दर्शन के समान है, दर्शन है। तो उसी को हम दर्शन कह रहे हैं। तो वो जो दर्शन है ना, वो क्या आदर्शात्मक होते हैं, आदर्शात्मक होते हैं, और इस कारण से वो व्यवहारिक नहीं हो पाते। इसका मतलब सिंपल सा ये होता है कि आदर्शात्मक विचारों को हर कोई आम आदमी नहीं समझ पाता, हर कोई नहीं समझ पाता। जैसे कि आपका Political Theory सब्जेक्ट है, इसे आप मैथ्स वाले के सामने रख दीजिए, है ना, कंफ्यूज हो जाएगा कि यार ये क्या होता है, समझ पा रहे हैं ना आप लोग। तो जो जिसमें पारंगत है वही इसको समझ सकता है। अब चूंकि राजनीतिक सिद्धांत को जो दर्शन सपोर्ट कर रहा था, वो जो राजनीतिक दर्शन था, अब वो दर्शन भी दोस्तों ऐसा होता है कि जो जैसे मान लो कि आ, हम एग्जाम्पल ले लेते हैं किसी पश्चिमी विद्वान का, जैसे कि अरस्तु, प्लेटो या सुकरात को ले लीजिए। तो उन्होंने जो दर्शन दिया है वो उनके युग का दर्शन है। मतलब कहने का ये है कि उन्होंने जो अपने विचार रखे ना, वो उनके समय की समस्याओं के समाधान को लेकर के है। उन्होंने उनके समय की समस्याएं बताई और उन समस्याओं से निपटने का समाधान भी उन्होंने प्रस्तुत किया। तो इसी तरह से प्रत्येक विद्वान ने, प्रत्येक विचारक ने अपने अपने समय की, अर्थात कि अपने अपने युग के समय, उनके समय में जो समस्याएं मौजूद थी, उन समस्याओं को बताते हुए, उन समस्याओं से परिचय कराते हुए जो है उनका समाधान बताने का प्रयास किया है, है ना। अब चूंकि उन विद्वानों के जो विचार रहे हैं, जो समस्याओं का समाधान रहे हैं, वो आदर्शात्मक थे, वो आसानी से समझ नहीं आते थे हर किसी को, इसलिए वो व्यवहारिक नहीं हो पाए, है ना, व्यवहारिक नहीं हो पाए। भले ही व्यवहारिक ना हो, लेकिन आप बताइए क्या बिना आदर्शों के सामाजिक जीवन चल सकता है? क्या समाज के लिए आदर्श आवश्यक नहीं है? तो आप कोई भी आप में से कह सकता है कि नहीं सर, समाज के लिए, समाज के सुचारू संचालन के लिए आदर्श अति आवश्यक है, बिना आदर्शों के समाज का संचालन संभव नहीं है। अगर आज भी हम समाज में समाज में से आदर्शों को निकाल लें तो दोस्तों आप जानते हैं हम फिर से होमोसेपियंस बन जाएंगे, है ना, सभ्यता विहीन बन जाएंगे, कोई सभ्यता ही नहीं होगी हमारे पास। आगे देखिए, हम क्या हैं और हमें क्या करना चाहिए, हम क्या है, हमें क्या करना चाहिए, ये सब प्रश्न जो है ना किससे, दर्शन से ही जुड़े हुए हैं। हम क्या है, हमें क्या करना चाहिए, मतलब कुल मिलाकर के ये है कि जब हम समाज की बात करते हैं ना, जब हम हम क्या है, हमें क्या करना चाहिए, ये किससे संबंधित क्वेश्चन प्रश्न है, ये समाज से संबंधित प्रश्न है। तो इसका सपोर्ट कौन करेगा? समाज से संबंधित जो दर्शन होगा वो इसको सपोर्ट करेगा, वो इसकी मदद करेगा, है ना। तो ये सब जो प्रश्न होते हैं ना, ये सब दर्शन से जुड़े होते हैं। हमारी व्यवहारिकता, हमारी व्यवहारिकता हमारे आदर्शों को जन्म देती है।
हमारी व्यवहारिकता हमारे आदर्शों को जन्म देती है। इसलिए हम जो है दर्शन शास्त्र को ये बोल करके नहीं नकार सकते कि दार्शनिकों के जो दर्शन रहा है वो आदर्शात्मक होने के कारण व्यवहारिक नहीं था, इसलिए वो कल्पना मात्र बनकर रह गए हैं या अव्यवहारिक बन गए हैं। ऐसा नहीं है, बल्कि व्यवहारिक भले ही ना हो लेकिन फिर भी हमारे लिए, समाज के लिए अति आवश्यक है। क्यों? क्योंकि बिना आदर्शों के समाज का संचालन संभव नहीं। क्लियर? और दोस्तों जरूरी नहीं है कि इन आदर्शों की उत्पत्ति जो है दार्शनिकों के विचारों से ही हो, बल्कि इन आदर्शों की उत्पत्ति तो समाज स्वयं करती है। कैसे? कि जब समाज में रह रहे लोग जब एक उचित व्यवहार करते हैं एक दूसरे से, तो वहां पर आदर्शों की उत्पत्ति होती है, अर्थात हमारी व्यवहारिकता से आदर्शों का जन्म होता है, है ना। तो किसी भी विद्वान का दर्शन उस समय की समस्याओं का समाधान होता है। उस समय की समस्या मतलब उनके समय की या उनके युग की जो समस्याएं थी, उन समस्याओं पर ही उन्होंने अपने विचार दिए हैं, मतलब कि उन समस्याओं का उन्होंने समाधान बताया है। इसलिए कहा जा रहा है कि किसी भी विद्वान का जो दर्शन होता है वो दर्शन उनके युग की समस्याओं का समाधान होता है। समाधान भले ही आदर्श मूलक हो, मतलब आदर्शात्मक हो, जो समाधान उन्होंने दिया है वो भले ही आदर्शता के उसमें पुट समाहित हो, परंतु समस्याएं तो उस समय के यथार्थवाद को ही बताती। जो समस्याएं उन्होंने बताई है उनके चिंतन में, उनके दर्शन में, वो तो उस समय की यथार्थ मतलब सत्यता को बताया है, वास्तविकता को बताया है कि उस समय की वास्तविकता क्या थी, सच्चाई क्या थी, है ना। इसी को तो हमने यहाँ यथार्थवाद बोला है। तो समस्याओं का समाधान भले ही आदर्शात्मक हो, लेकिन फिर भी फिर भी उस चिंतन में, उस दर्शन में जिन समस्याओं का वर्णन किया गया है वो तो उस समय की जो वास्तविकता थी उसका दर्शन करवाती है। क्लियर है दोस्तों, है ना। तो दर्शन शास्त्र अपने युग की समस्याओं से क्या जूझता है? दर्शन शास्त्र अपने युग की समस्याओं को हमारे सामने रखता है, अपने काल का संकेत देता है कि वो युग किस प्रकार का था। आज हम सुकरात, है ना, अरस्तु, प्लेटो, चाणक्य, किसी को भी पढ़ लें हम लोग, किसी को भी पढ़ लें, हर एक विद्वान ने अपने अपने युग की समस्याओं का वर्णन किया है और उनका समाधान बताने का प्रयास किया है अपनी अपनी क्षमता के अनुसार। इसलिए कहा जा रहा है कि दर्शन जो है अपने युग की समस्याओं को बताता है और अपने काल का, अपने युग का संकेत देता है तथा उस युग की समस्याओं के समाधान के लिए अपने सुझाव हमारे सामने रखता है। दार्शनिकों के ये सुझाव आदर्शात्मक भी हो सकते हैं और जरूरी भी नहीं है ऐसा। ऐसा बिल्कुल जरूरी भी नहीं है कि प्रत्येक दार्शनिक के जो सुझाव रहे हैं वो आदर्शात्मक ही हो।
जरूरी थोड़ी ना है, कहीं कहीं व्यवहारिक भी हो सकते हैं जिसको आम लोग भी समझ सके आसानी से। क्लियर है? तो जिन विद्वानों ने, जो दार्शनिकों ने जो सुझाव दिए हैं, ऐसे सुझावों की कुछ विशेषताएं रही है, है ना, जो आपके एग्जाम में आंसर राइटिंग में मदद करेगी। कुछ ऐसी विशेषताएं जिस देखिए ध्यान दीजिएगा, दर्शन शास्त्र राजनीतिक सिद्धांत का मार्गदर्शन करके उसे लक्ष्य और उद्देश्य की ओर आगे बढ़ाता है। पहला, पहली विशेषता किसकी? दर्शन की। जो विद्वानों ने अपना दर्शन दिया है उसकी पहली विशेषता क्या है कि दर्शन शास्त्र जो है राजनीतिक सिद्धांत का मार्गदर्शन करता है और ये मार्गदर्शन करके उसे लक्ष्य की ओर आगे प्रेरित करता है, आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। पहली विशेषता। दूसरी है राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक दर्शन जो है राजनीतिक जीवन का मार्गदर्शक होता है। अब ये विशेष ध्यान देने योग्य बात है दोस्तों, क्या कि राजनीतिक दर्शन ही राजनीतिक जीवन को सपोर्ट करेगा या उसका मार्गदर्शन करेगा। समझिएगा, अगर हमको सामाजिक विज्ञान का, सामाजिक विज्ञान के लिए मार्गदर्शन चाहिए तो वो हमें कहां से लेना होगा? सामाजिक दर्शन से लेना होगा, राजनीतिक दर्शन से नहीं, सामाजिक दर्शन से लेना होगा। धार्मिक चाहिए, धार्मिक दर्शन से लेना होगा। मतलब ये कि प्रत्येक क्षेत्र का, प्रत्येक क्षेत्र को सपोर्ट करने के लिए प्रत्येक प्रकार का दर्शन उसके पीछे है जो उसे मार्ग प्रशस्त करवाएगा, उसका मार्गदर्शन करेगा। इसलिए कहा जा रहा है कि राजनीतिक जीवन का मार्गदर्शन करने के लिए हमें राजनीतिक दर्शन की आवश्यकता होती है। क्योंकि दर्शन शास्त्र में सभी शाखाएं हैं, राजनीतिक दर्शन भी है, सामाजिक दर्शन भी है, धार्मिक भी है, प्रत्येक प्रकार के क्षेत्रों के दर्शन समाहित होते हैं दर्शन शास्त्र में। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि प्रत्येक शाखा जो होती है राजनीतिक शास्त्र की, दर्शन शास्त्र की, वो प्रत्येक शाखा उस प्रत्येक क्षेत्र विशेष का ही मार्गदर्शन करती है। इसीलिए राजनीतिक जीवन का मार्गदर्शन कौन करेगा? राजनीतिक दर्शन करेगा। इस प्रकार राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक दर्शन से अच्छे राजनीतिक जीवन की प्रेरणा प्राप्त करता है। क्लियर है? तो राजनीतिक सिद्धांत क्या करता है दोस्तों? राजनीतिक दर्शन से एक अच्छे राजनीतिक जीवन की प्रेरणा प्रदान करता है। समझ पा रहे हैं ना आप लोग? कोई डिफिकल्टीज तो नहीं आ रही ना? आप लोगों ने कमेंट किया था कि सर थोड़ा और इसको इजी करने का प्रयास करें, तो दोस्तों मैं कोशिश कर रहा हूं क्षमता, क्योंकि टॉपिक ही ऐसे है ना यार, स्टोरी वाइज टॉपिक है, तो मैं ज्यादा इसमें, लेकिन हाँ इसको व्यवहारिक बनाने का प्रयास मैं पूरा कर रहा हूं। टॉपिक चूंकि देखिए टॉपिक पर भी डिपेंड करता है कि कुछ टॉपिक को कैसे लिया जाना चाहिए। अब चूंकि स्टोरी टाइप का टॉपिक है पूरा और उससे दोनों के बीच में संबंधित तो बताना बताना है हमको, तो अब इसके लिए तो अब इससे ज्यादा क्या कर सकता कोई, है ना, इससे ज्यादा क्या आसान कर रहे हैं बताइए आप लोग, है ना। एक विशेषता और आप इसमें देख लीजिएगा, दर्शन शास्त्र उस सीमा तक व्यवहार का प्रतीक होता है, व्यवहार का प्रतीक होता है जहां तक वह अपने युग का प्रतिनिधित्व करता है। देखिए यहां पर इसकी है ना एक नेगेटिव, एक नकारात्मक विशेषता है। क्या है देखिए, दर्शन शास्त्र, दर्शन शास्त्र जो है एक सीमा तक व्यवहारिक होता है, एक सीमा तक।
और वो सीमा कौन सी है कि जब तक वो अपने युग का प्रतिनिधित्व करता है वो तब तक ही व्यवहारिक है। राजनीतिक दर्शन या कहें कि दर्शन या दर्शन शास्त्र वो तब तक ही सही है या तब तक ही व्यवहारिक है जब तक कि वह अपने युग की समस्याओं को हमारे सामने रखता हो, है ना। अपने युग का प्रतिनिधित्व करता हो मतलब कि अपने युग की समस्याओं को हमारे सामने रखता हो और उसका समाधान बताता हो। ये तब तक ही व्यवहारिक है, तब तक ही उपयोगी है, तब तक ही प्रासंगिक है। परंतु जैसे ही ये अत्यधिक आदर्शात्मक होने लगे, जैसे ही ये अत्यधिक काल्पनिक होने लगे, ये अपना महत्व खो देता है। कौन? दर्शन, है ना। पॉइंट बिंदु बहुत काम का है दोस्तों, याद रखेंगे आप लोग, है ना, याद रखेंगे। चलिए, तो लेकिन देखिए यह याद रहे कि दर्शन जो है ना राजनीतिक सिद्धांत का आधार नहीं है। कहीं इस गलतफहमी में मत जाइएगा। संबंधों की हमने सकारात्मक बातें की है, इसका मतलब ये मत समझ लीजिएगा कि राजनीतिक सिद्धांत का आधार बन चुका है दर्शन। नहीं, आधार तो आधार होता है, और आधार कौन है दोस्तों राजनीतिक सिद्धांत का? इतिहास है। आधार कौन है? इतिहास है, है ना। राज दर्शन जो है या दर्शन शास्त्र राजनीतिक सिद्धांत का आधार नहीं है और ना ही वह उसकी कार्यविधि है। क्यों? क्योंकि आधार वाला काम, आधार वाला काम तो इतिहास का है। आधार प्रदान करने वाला काम किसका है दोस्तों? इतिहास का है। वहीं कार्यविधि प्रदान करने वाला काम विज्ञान का है। किसका है? विज्ञान का है, ठीक है ना। तो दर्शन तो राजनीतिक सिद्धांत को उद्देश्य मात्र प्रदान करता है, उसका मार्गदर्शन करता है, उसे आगे बढ़ाने की प्रेरणा प्रदान करता है। इसलिए दर्शन जो है राजनीतिक सिद्धांत का एक अंश मात्र है। क्या है? एक अंश मात्र है, ना आधार है और ना कार्यविधि है, बल्कि एक अंग है, एक अंश मात्र है राजनीतिक सिद्धांत का। कौन? दर्शन। क्लियर है दोस्तों? बताइएगा मुझे, क्या राजनीतिक सिद्धांत और दर्शन शास्त्र दोनों के बीच में जो परस्पर संबंध होता है, ये संबंध बस इतना ही आपको मात्र पढ़ना है, इससे ज्यादा डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, मैं ये नहीं बोलता हूं कि आपके सामने कंटेंट है और आपकी इच्छा भी है पढ़ने की तो पढ़े नहीं, नहीं पढ़िए ना, पुस्तक है आपके पास, किताब है ना, पढ़िए, एक रीडिंग तो लगाइए। एक बार ये लेक्चर देखने के बाद में अपनी किताब से एक बार रीडिंग तो लगाइए, आपको पूरा टॉपिक समझ आएगा, हंड्रेड परसेंट टॉपिक समझ आएगा। कोई भी उसमें कोई एक शब्द नहीं होगा यार, कोई लाइन, कोई वाक्य नहीं होगा जो आपको समझना है, सब कुछ समझ आएगा आपको। ये टॉपिक देखिए, कोई अब है ना, अब एक, एक स्ट्रक्चर बन चुका आपके दिमाग में। अच्छा, तो राजनीतिक सिद्धांत और दर्शन क्या हुआ, क्या इसका मतलब क्या? अरे दोनों के बीच के संबंध बताने हैं यार कि राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक दर्शन पर जो है किस प्रकार से आधारित है।
वो हमने साफ साफ कह दिया ना भैया, ये आधार नहीं है राजनीतिक सिद्धांत का। कौन? दर्शन कोई आधार नहीं है, आधार तो इतिहास है, और ना इसको एक कार्यविधि प्रदान करता है। क्यों? सबसे पहली लाइन में मैंने क्या यही तो समझाया आप लोगों को कि इतिहास राजनीतिक सिद्धांत को आधार प्रदान करता है, विज्ञान उसको विधि बताता है और दर्शन उसका मार्गदर्शन करता है। क्लियर है? इसलिए दर्शन शास्त्र या दर्शन जो है राजनीतिक सिद्धांत का एक अंश है। क्या है? एक अंश है। निष्कर्ष रूप में अगर कहें, निष्कर्ष का कहें दोस्तों, तो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। निष्कर्ष में यह कहा जा सकता है कि दर्शन, विज्ञान, विज्ञान और इतिहास, ध्यान सुनना, दर्शन और विज्ञान में, विज्ञान और इतिहास में, इतिहास और दर्शन में विरोध हो सकता है, विरोध हो सकता है, परंतु राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति में इन तीनों, कौन कौन तीनों? दर्शन, विज्ञान और इतिहास, इनका अपना अपना महत्व है। फिर से वो रिपीट कर रहा हूं, यह हो सकता है कि दर्शन में और विज्ञान में परस्पर विरोध हो, भेदभाव हो, विज्ञान और इतिहास में भी विरोध हो सकता है, इतिहास और दर्शन में भी विरोध हो सकता है, लेकिन जब बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत की, तो दोस्तों राजनीतिक सिद्धांत में इन तीनों का ही अपना अपना योगदान रहा है, अपना अपना महत्व रहा है। राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति में इन तीनों का अपना अपना योगदान है या अपना अपना महत्व रहा है। राजनीतिक सिद्धांत का आधार इतिहास है, परंतु इसका मतलब यह भी नहीं है, ध्यान दीजिएगा, राजनीतिक सिद्धांत का आधार कौन है? इतिहास है, यह सत्य है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि पूरा इतिहास ही राजनीतिक सिद्धांत बन जाएगा, नहीं। इसी प्रकार से राजनीतिक सिद्धांत का दर्शन क्या है? प्रतीक है। क्या है दर्शन? प्रतीक है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि पूरा दर्शन ही जो है राजनीतिक सिद्धांत बन जाएगा, ऐसा भी आवश्यक नहीं है। तो राजनीतिक सिद्धांत को इतिहास, विज्ञान तथा दर्शन से अलग किया जा सकता है, बिल्कुल अलग किया जा सकता है, सेपरेट किया जा सकता है। इतिहास को, विज्ञान को या दर्शन को अलग किया जा सकता है। इन सब की विशेषताएं और तत्व, तत्व कौन से दोस्तों? जो राजनीतिक सिद्धांत के लिए आवश्यक हैं, उन तत्वों की यहां पर बात हो रही है ना। तो इन सब की विशेषताएं और तत्व राजनीतिक सिद्धांत में देखे जा सकते हैं। अतः स्पष्ट है कि राजनीतिक सिद्धांत इतिहास, विज्ञान और दर्शन से खाली नहीं है, शून्य नहीं है। क्लियर है दोस्तों? इस प्रकार से हमारा ये आज का टॉपिक भी होता है कंप्लीट। छोटा सा टॉपिक था, बहुत नन्ना नन्ना मुन्ना सा टॉपिक था, कोई ज्यादा परेशान करने वाला टॉपिक नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट सेशन में जो है अब हम बात करेंगे इसके विभिन्न दृष्टिकोणों की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, इस सीरीज का सबसे इंपॉर्टेंट कहेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट तो नहीं कह सकते क्योंकि आगे और भी कुछ ऐसे टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये कह सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कल होने जा रहा है आपका, जिसमें हम बात करेंगे विभिन्न दृष्टिकोणों पर, राजनीतिक सिद्धांत के जो अलग अलग दृष्टिकोण, दृष्टिकोण मतलब क्या, वही दर्शन, जो अलग अलग विद्वानों ने अपने अपने अनुसार क्या कहा है राजनीतिक सिद्धांत के बारे में, उन दृष्टिकोणों पर हम चर्चा करेंगे।
ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में इसी प्रकार से दोस्तों। बस थोड़ा सा ना आप लोग भी ध्यान रखें क्लासेस का, मॉर्निंग में नौ बजे ही आपके सामने आएंगे। मिलेंगे सेशन दोस्तों। और जो नए स्टूडेंट हैं वो बोर्ड से जो है यहाँ से व्हाट्सअप नंबर लेकर के, व्हाट्सअप नंबर लेकर के और Whatsup Group पर हमको ज्वाइन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है और कोई फीस नहीं है ना, निःशुल्क रूप से। Telegram Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं, LODHAJI CLASSES नाम से टेलीग्राम पर ग्रुप है, और Whatsup Group पर ज्वाइन करने के लिए नंबर है, और आप नंबर नहीं चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जो है सभी ग्रुपों की Whatsup Group और Telegram Group सबकी लिंक दी गई है। डिस्क्रिप्शन को खोलिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन को, और वहां से जो है आप डायरेक्टली ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे अगले सेशन में। कोशिश रहेगी कि अभी दस बजे क्लास ले लें आप लोगों के लिए, सेकेंड ईयर वाले बच्चों के लिए, लेकिन आ, हो सकता है थोड़ा सा लेट हो जाए, लेकिन अभी दो सेशन के बाद में, और इवनिंग में तो आपकी क्लासेस चली ही रही सेकेंड ईयर की, ठीक है ना दोस्तों। थोड़ा सा क्लासेस का ध्यान रखें, क्लासेस का टाइम का ध्यान रखें, विशेष रूप से सात मॉर्निंग में सात, आठ और नौ बजे फर्स्ट ईयर की क्लासेस होती है, जिसमें से अभी आठ वाली क्लास थोड़ी सी होल्ड की गई है, कुछ समय के लिए होल्ड की गई है। और इवनिंग में जो है अभी सेकेंड ईयर क्लासेस चल रही है, थर्ड ईयर की क्लासेस जल्दी आने वाली है। और मैं फिर से रिपीट कर दूं आप लोगों के लिए, जियोग्राफी BA 1st Year वालों के लिए जियोग्राफी क्लासेस दोस्तों मैं पूरा प्रयास कर रहा हूं कि जल्दी से स्टार्ट कर लूं, है ना, कोशिश कर रहा हूं दोस्तों, क्योंकि अकेले टीचर के लिए इतना पॉसिबल नहीं होता है कि सारे सब्जेक्ट एक साथ में लेकर के आ जाऊं। अपनी क्षमता के अनुसार जो है मैं आप लोगों के लिए पूरी हेल्प कर, कर रहा हूँ, लेकिन मैं अभी ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं नहीं करूँगा। हाँ, पूरा प्रयास कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे उसको लाया जा सकता है, कैसे उस पॉसिबल किया जा सकता है कि जियोग्राफी को भी हम यहाँ पर अभी स्टार्ट कर दें। तो जितना भी पॉसिबल होगा मैं इसे मैं जरूर करूंगा, जितना जल्दी होगा उतना जल्दी करने का प्रयास करूंगा। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, धन्यवाद, thank you, thank you so much.